UPSC mathematics optional PYQ subject है ये Numerical Analysis. ये 2015 ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, मार्क्स 15 का है। आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं। तो ये क्वेश्चन थोड़ा लंबा था इसलिए मैंने पहले इसको लिख लिया है, तो मैं आपको समझा दे रहा हूँ इसमें। Find the solution of the system, clear. ये सिस्टम दिया है आपको, सिस्टम इक्वेशन दी है ten x one minus two x two minus x three minus x four is equal to three, minus two x one plus ten x two minus x three minus x four is equal to fifteen, minus x one minus x two plus ten x three minus two x four is equal to twenty seven, minus x one minus x two minus two x three plus ten x four is equal to minus nine. ये आपके लिए इक्वेशन दे रखी है। Using Gauss Seidel method make four four iterations. ये आपसे पूछ रहा है, इसने रिस्ट्रिक्टेड कर दिया है आपको कि मैं फोर इटरेशन तक जा करना ही करना है आप लोगों को, ठीक है। तो ये फोर इटरेशन हमको करना है। यहाँ से चलो देखते हैं कैसे होगा ये। अच्छा, इसको सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी कंडीशंस देखेंगे। कंडीशंस मतलब I mean x one के जो कोफिशिएंट्स है वो इन x two, x three, x four के कोफिशिएंट के योग के मतलब एडिशन के बराबर नहीं होना चाहिए या फिर वो बड़ा होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने फिर ये कंडीशन मैंने लिखी है सारी। तो यहाँ से मेरे को एक्स वन मिल जाएगा। पहले से जब मैं एक्स वन निकालूंगा तो ये x one ten mod ten greater than mod minus two plus mod minus one plus mod minus one, तो इनका जब आप योग करेंगे तो इससे कम ही बैठेगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। तो ग्रेटर देन टेन, ऐसी ग्रेटर देन ये वाली मैंने कंडीशन बनाई है। उसके बाद ये टेन, इसके बाद यहाँ से हमको एक्स थ्री मिल जाएगा और यहाँ से आपको एक्स टू मिल जाएगा, यहाँ से आपको एक्स वन मिल जाएगा। <clears throat> उसके बाद इसके बाद हमने ten greater than minus one plus minus one plus minus two, तो ये वाला इसका योग करेंगे आप, तब एडिशन करेंगे, तब आपको ये भी क्या मिल जाएगा, कम मिलेगा इससे और ये बड़ा रहेगा, ग्रेटर देन रहेगा। क्लियर। तो चलो देखते हैं कैसे सॉल्व होगा। तो यहाँ से मैंने देख लिया टेन एक्स वन निकाल ली मैंने वैल्यू एक्स वन की, तो is equal to उस ये वाले वेरिएबल जो थे आ, वो सब इधर ले गया मैं, थ्री प्लस ये माइनस के थे तो प्लस के हो गए, plus two x two plus x three plus x four. Clear. फिर x one is equal to x one की जो वैल्यू मैंने निकाली वो one by ten three plus two x two plus x three plus x four, ये यहाँ से एक्स वन की वैल्यू आ गई मेरे पास। फिर उसके बाद टेन एक्स टू, यहाँ से एक्स टू की वैल्यू निकाली तो fifteen plus two x one plus x three plus x four यहाँ से ले गया। फिर उसके बाद x two is equal to one upon ten fifteen plus two x one plus x three plus x four, ये मेरे को वैल्यू मिल गई। क्लियर। फिर ten x three is equal to twenty seven plus x one plus x two plus two x four, फिर x three is equal to one upon ten twenty seven plus x one plus x two plus two x four, ये मिल गया।
फिर ten x four is equal to x one plus x two plus two x three minus nine, x four is equal to one upon ten, x one plus x, x one plus x two plus two x three minus nine. Clear. तो यहाँ तक आ गए, हमारे लिए एक्स फोर की भी वैल्यू मिल गई, एक्स थ्री की भी मिल गई, एक्स टू की भी मिल गई। तो अब हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से इटरेशन फर्स्ट। तो पहला इटरेशन हम सॉल्व करेंगे इसको। तो पहला इटरेशन देखिए, यहाँ पर पुट करेंगे एक्स, एक्स वन हमको निकालना है, तो हम क्या करेंगे x two is equal to zero, x three is equal to zero, x four is equal to zero. तो हम इसमें पुट करेंगे तो एक्स वन की value is equal to one upon ten, तो ये रखेंगे उसमें पुट करेंगे तो हमको एक्स वन की वैल्यू मिल जाएगी जीरो पॉइंट थ्री। ऐसे ही हम x two is equal to one, मतलब एक्स टू की वैल्यू निकालेंगे। जब यहाँ पर हम एक्स टू की वैल्यू जो निकालेंगे वो हम यहाँ पर रखेंगे one upon ten, one point five six, तो अब यहाँ से हमको मिल जाएगा x two is equal to, जब हम भाग देंगे तो वन पॉइंट फाइव सिक्स हो जाएगा हमारे पास। क्लियर क्लियर। यहाँ थोड़ा सा डाउट लग रहा है, एक सेकेंड, ठीक है, यहाँ पर ये फिफ्टीन पॉइंट सिक्स होगा, वो, वो थोड़ा मिस्टेक हो गया था, सॉरी। तो x two is equal to one by ten, one five, fifteen point six, तो x two is equal to one point five six, ये मेरी एक्स टू की वैल्यू मिल गई। फिर मैं निकालूंगा एक्स थ्री की, वन अपॉन टेन, वही वैल्यू रखी, इसमें पुट किया और एक्स थ्री की वैल्यू निकाली हमने टू पॉइंट एट एट सिक्स। आप अपने कैलकुलेटर में पुट करके इसको एग्जैक्ट वैल्यू आप निकाल सकते हैं, इतनी मिलेगी two point eight eight six. Clear. इसके बाद आपको मिलेगा एक्स फोर निकालेंगे आप तो one upon ten, zero point three plus one point five six, इसको आप पुट करेंगे एक्स फोर में, तब आपको मिलेगा एक्स फोर की वैल्यू माइनस में आएगी, minus zero point one three six eight. Clear. फिर इटरेशन, अब हम आते हैं इटरेशन टू पे। फर्स्ट इटरेशन हो गया हमारा, एक्स वन की भी वैल्यू आ गई, एक्स टू की भी वैल्यू आ गई, एक्स थ्री की और एक्स फोर की भी। अब हम निकालेंगे इटरेशन टू। तो इटरेशन टू में हम जब करेंगे तो एक्स टू अपडेटेड जो वैल्यू रहती है उसको हम पुट करते हैं, तो x two is equal to one point five six जो हमारी आई थी value, x three is equal to two point eight eight six comma x four is equal to minus zero point one three six eight. तो एक्स टू से की वैल्यू हम पुट करेंगे, क्यों? क्योंकि एक्स वन की वैल्यू हमको निकालनी है। क्लियर। तो हम अब हम इसमें डालेंगे एक्स वन की वैल्यू डालेंगे one upon ten, three plus two multiply one point five six, तो ये करेंगे x one eight point eight six nine, तो करेंगे एक्स वन, अब आपकी हो जाएगी वैल्यू, एक्स वन की जो वैल्यू आएगी zero point eight eight six nine. Clear. तो ये एट एट सिक्स नाइन आ गया। इसके बाद हम अब हम निकालेंगे एक्स टू की वैल्यू, किसकी निकालेंगे, एक्स टू। जब एक्स टू निकालेंगे तो आप वही रखेंगे is equal to one upon ten, fifteen plus two x one, उसी की तरह करेंगे आप। फिर आप इसको सॉल्यूशन करेंगे पूरे को, जब आप कैलकुलेट करेंगे एक्स टू की वैल्यू मिल जाएगी one point nine five two three, x three is equal to one upon ten, twenty seven plus x one, इसमें फिर डालेंगे आप वैल्यू, ये सारी कैलकुलेटर से आप सॉल्व करेंगे तो x three is equal to इतना मिल जाएगा आपको two point nine five six six. X four को फिर आप सॉल्व करेंगे, एक्स फोर की वैल्यू निकालेंगे तो अब आप तब आपका ये सेकेंड इटरेशन पूरा हो जाएगा यहाँ से। तो एक्स फोर की वैल्यू आपके पास आ जाएगी minus zero point zero two four eight, clear. तो थर्ड इटरेशन क्या होगा आपके पास, थर्ड इटरेशन होगा, निकालेंगे एक्स वन की वैल्यू उसी की तरह निकालेंगे और जो अपडेटेड वैल्यू है वो उनमें उनमें हम पुट करते जाएंगे। तो इसमें X two, X three, X four की सारी वैल्यू पुट करेंगे और वैल्यू निकालेंगे zero point nine eight three six, ठीक है। एक्स टू की वैल्यू भी निकालेंगे one point nine eight nine nine, ठीक है, क्लियर। फिर उसके बाद एक्स टू की वैल्यू यहाँ से आ गई और ये फिर एक्स थ्री की वैल्यू निकालेंगे one upon ten twenty seven plus X one plus X two plus two X four, clear. तो ये मिल जाएगा हमको। फिर एक्स थ्री की, एक्स थ्री की वैल्यू जो हमको मिलेगी two point nine nine two four. फिर उसके बाद एक्स फोर की is equal to minus zero point zero zero four two. फिर हम जब हम एक्स फोर की वैल्यू निकालेंगे तो हमको मिल जाएगी minus zero point zero zero four two. अब हम करेंगे फोर्थ इटरेशन। यहाँ से मैं हमने थर्ड इटरेशन कर लिया, क्लियर। और जब थर्ड इटरेशन किया तो थर्ड इटरेशन के बाद अब आता है फोर्थ, फोर्थ इटरेशन। तो फोर्थ इटरेशन हम क्या किया, X two is equal to one point nine, वही हमारी वैल्यू सारी मिली एक्स टू, एक्स थ्री और एक्स फोर। तो इनको हमने पुटअप किया, इसमें पुट किया, एक्स वन पहले निकाला तो एक्स वन की value zero point nine nine six eight आई, फिर एक्स टू निकाला one point nine nine eight two आया, फिर एक्स थ्री निकाला two point nine nine four five आया, और उसके बाद लास्ट में X four is equal to one upon ten X one plus X two plus two X three minus nine X four is equal to one upon ten zero point nine nine six eight, ये आपकी वैल्यू आई। जब आप एक्स फोर में इसमें पुट करेंगे तो फाइनली आपको आंसर मिल जाएगा X four is equal to minus zero point zero zero one six. ये आपका फाइनल आंसर है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।